नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस Video में बताएंगे कि tulsi के कौन-कौन से chamatkari fayde हैं। दोस्तों, धार्मिक रूप से tulsi के पौधे को काफ़ी पवित्र माना जाता है। tulsi को हिंदू धर्म में पूजा जाता है। इसे सिर्फ पौधे के रूप में ही नहीं बल्कि घर में भगवान के रूप में माना जाता है। घर में या फिर आंगन में tulsi का पौधा लगाना दोस्तों बहुत ही शुभ माना जाता है। एक मान्यता के अनुसार इसे घर में रखने से नकारात्मकता दूर होती है और साथ ही परिवार में सुख समृद्धि आती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि tulsi के पौधे का जितना महत्व धार्मिक रूप से है उतना ही आयुर्वेद में भी है। आयुर्वेद में tulsi को औषधीय पौधा माना गया है जो व्यक्ति को कई रोगों से बचाता है। tulsi हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो दोस्तों, tulsi के फ़ायदे जानने से पहले हम जान लेते हैं कि tulsi को हम क्वीन of हर्ब्स भी कहा जाता है। अब दोस्तों जान लेते हैं कि tulsi के कौन-कौन से chamatkari fayde हैं। पहला फ़ायदा, खांसी जुकाम से राहत। वैसे तो सर्दी जुकाम अक्सर आम बीमारी बनी रहती है, लेकिन इससे लोगों को अक्सर काफ़ी परेशानी भी हो जाती है। tulsi की पत्तियां कफ साफ करने में बहुत मदद करती हैं। सर्दी जुकाम से राहत पाने के लिए tulsi की कोमल पत्तियों को अदरक के साथ चबाने से सर्दी जुकाम में बहुत बड़ी राहत मिलती है। tulsi को चाय की पत्तियों के साथ उबाल कर पीने से गले की खराश भी दूर हो जाती है। दोस्तों, दूसरा फ़ायदा, tulsi से रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। दोस्तों, tulsi के बीजों में फ्लेवोनोइड्स और फेनोलिक्स शामिल होते हैं जो कि हमारे शरीर में प्रतिरक्षा प्रणाली को सुधारते हैं। tulsi एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर होती है। ये हमारे शरीर में फ्री रेडिकल्स से रोग होने वाले नुकसान को बचाती है। अगर आप tulsi की पत्तियां चबाते हैं या फिर इसे हर्बल टी बनाकर पीते हैं तो उससे शरीर को बहुत लाभ होता है। अगर किसी भी इंसान की इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रांग है तो उसे बीमारियां कम लगती हैं और वो उनका मुकाबला कर लेता है। इसलिए tulsi का सेवन करें और अपनी बॉडी की प्रतिरोधक क्षमता मजबूत करें। तीसरा फ़ायदा, तनाव दूर करें। दोस्तों, आजकल भाग दौड़ भरी इस ज़िंदगी में कुछ लोग मानसिक परेशानियों से जूझ रहे होते हैं और उनमें काफ़ी तनाव रहने लगता है। कई बार जब दवाइयों से फ़ायदा नहीं होता तो कुछ घरेलू नुस्खे अपनाए जाते हैं। दोस्तों, tulsi के पत्तों में एंटी स्ट्रेस एजेंट होते हैं जो कि इंसान के शरीर में मानसिक परेशानियाँ और टेंशन को ठीक करने में बहुत मदद करते हैं। इसी के साथ tulsi के सेवन से तनाव की वजह से पैदा होने वाली नकारात्मक विचारों को दूर करने में काफ़ी मदद मिलती है। दोस्तों, चौथा फ़ायदा tulsi का दस्त और उल्टी दूर करने में। दोस्तों, छोटी इलायची, अदरक का रस tulsi के पत्तों को समान मात्रा में मिलाकर लेने से उल्टी नहीं होती है। दस्त लगने पर tulsi के पत्ते भुने जीरे के साथ मिलाकर शहद के साथ दिन में तीन बार खाने से लाभ मिलता है। पांचवा फ़ायदा, कैंसर से लड़ने में मदद। कैंसर एक बहुत ही ख़तरनाक बीमारी है, लेकिन इसका इलाज भी आयुर्वेद में मौजूद है। हमारे घर में मौजूद tulsi का पौधा इस बीमारी से लड़ने में बहुत मदद करता है। tulsi में यूजेनॉल कंपाउंड पाया जाता है, जो कि इंसान के शरीर में कैंसर से लड़ने में काफ़ी मददगार साबित होता है। कई रिसर्चों में ये पाया गया है कि tulsi कैंसर से लड़ने में बहुत ही मददगार होती है। वहीं जो लोग नियमित रूप से tulsi का सेवन करते हैं, उन्हें कैंसर होने की संभावना ना के बराबर होती है। दोस्तों, tulsi का छठा फ़ायदा आँखों की समस्या दूर करे। दोस्तों, आँखों की समस्या विटामिन ए की कमी से होती है। tulsi का रस आँखों की समस्याओं में अत्यंत लाभदायक होता है। आँखों की जलन में tulsi का अर्क बहुत ही कारगर होता है। रात में रोज़ाना श्यामा tulsi के अर्क को दो बूंद आँखों में डालें। आपको सलाह दी जाती है कि इस उपाय को आजमाने से पहले आप अपने नेत्र चिकित्सक से सलाह अवश्य लें, क्योंकि ये आँखों का मामला रहता है। दोस्तों, सातवां फ़ायदा याददाश्त तेज़ करने में। दोस्तों, सभी लोग ज़्यादातर ये उपाय ढूंढते रहते हैं कि कैसे दिमाग तेज़ किया जाए, वो चाहे बच्चों का हो चाहे जवानों का। तो दोस्तों, दिमाग के लिए tulsi की पत्तियाँ बहुत ही लाभप्रद हैं। tulsi के रोज़ाना सेवन से मस्तिष्क की कार्य क्षमता बढ़ती है और आपकी याददाश्त तेज़ हो जाती है। इसके लिए रोज़ाना tulsi के चार से पाँच पत्तियों को पानी के साथ अवश्य खाएँ। आठवां फ़ायदा, कान की समस्याएँ दूर। कान की समस्याओं जैसे कि कान बहना, दर्द होना और कम सुनाई देना आदि tulsi बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। tulsi के रस में कपूर मिलाकर उसे हल्का गर्म करके कान में डालने से दर्द ठीक हो जाता है। कनपटी के दर्द में tulsi की पत्तियों का रस मलने से बहुत ही फ़ायदा मिलता है। नौवां फ़ायदा, सांसों की दुर्गंध दूर करने में। दोस्तों, tulsi की कुछ पत्तियों को रोज़ाना चबाने से मुंह का संक्रमण दूर हो जाता है। tulsi की सूखी पत्तियों को सरसों के तेल के साथ मिलाकर दांतों को भी साफ करने से आपके सांसों की दुर्गंध दूर हो जाती है। दसवां फ़ायदा, सिर के जूं और लीखों से छुटकारा। अगर आपके सिर में जुएँ पड़ गए हैं और कई दिनों से यह समस्या ठीक नहीं हो पा रही है तो बालों में tulsi का तेल लगाएं। tulsi के पौधे से tulsi की पत्तियां लेकर उससे तेल बनाकर बालों में लगाने से उनमें मौजूद जू और लीखें मर जाती हैं। दोस्तों, इस तरह से ये हमने अभी इस Video में देखा, सुना और समझा कि tulsi के कौन-कौन से chamatkari fayde हैं। और मुझे उम्मीद है कि ये फ़ायदे आप लोगों को काफ़ी अच्छे लगे होंगे, ये जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि Video आप लोगों को पसंद आया हो तो लाइक करना ना भूलें, साथ ही शेयर भी कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।